हेलो दोस्तो मैं हूँ विवेक सक्सेना और आप सभी लोग देख रहे हो वीके राज चेनल तो दोस्तो इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ टेस्ट बुक एप के बारे में इस एप का एकाउंट डिलीट कैसे करते हैं और लॉग आउट कैसे करते हैं तो बने रहे हैं इस वीडियो के साथ दोस्तो सबसे पहले इस एप को कर लेना है open तो यहां पर अप्डेट का आफसान आ रहा बर्याज है बट मैं इसको drt करके open कर लेता हूँ जस्ट हमने open पर किलिक किया तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का interface देखने को मिल जा रहा होगा तो study वाला जो scene है यहाँ पर दीख रहा है जो इसका interface है study के लिए सब चीजे बताया जा रहा है अब आपको इस three line पर किलिक कर देना है जैसे कि हमने three line पर किलिक किया और यहाँ पर देख सकते हो धेर सारे options देखने को मिल जाते हैं support का option मिल जाता है, language का option देखने को मिल जाता है तो यदि आपको text book customer care से बात करने है तो आप इस पर किलिक कर दीजिए और यहाँ पर देख सकते हो आप कोई भी message type कर सकते हो जिसका reply आपको देखने को मिल जाएगा तो यह हो गया customer care से बात करने को जैसे कि आप अगर नहीं समझ पा रहे हो तो customer care से बात कर लेना ओके नहीं तो आपको यह setting का जो option है नीचे आपको setting के options पर click कर देना और यह लॉगाउट करना है तो इसके लिए यह जो three dot उपर right में दिख रहा है right corner में आपको इस पर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर दिख सकते हो logout का option देखने को मिल जा रहा है तो आपको just logout पर click कर देना है अब यहाँ पर delete का option नहीं मिलता पर्मानेटरी डिलीट का option नहीं मिलता आप logout कर पाओगे अब यदि आप logout कर दोगे तो क्या होगा कि आपका जो account है logout हो जाएगा और आपको कोई भी message नहीं मिलेगा means यहाँ पर delete का option नहीं मिलता है आप logout ही करना उके उसके बाद यहाँ पर दोबारा हम इस app को open करते तो यहाँ पर देख सकते हो create account का option देखने को मिल जा रहा है तो दोस्तो इसी तरीके से आप अपना account textbook app में logout या डिलीट कर सकते हो दो